Hello friends, welcome to Ls food life. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ हेल्दी और टेस्टी Breakfast Recipe. और इसे हम बनाएंगे भाप से, यानी कि स्टीम से। इसे बनाना आसान है, बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है और बहुत ही हेल्दी है। और जो चावल हमने यूज़ किया, आप देख सकते हैं कितना खिली खिली है। आप इसे सुबह के टाइम बना के गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। बनाना आसान है, टेस्ट अमेजिंग है, बहुत ही यम्मी सा टेस्ट है और ये बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए आज की Breakfast Recipe को शुरू करते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए आप पूरा देखें। अगर आज का रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही Well Icon को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो सबसे पहले हम डो तैयार कर लेंगे। और डो तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे ली है आधा कप राइस फ्लोर। वैसे ही आधा कप से थोड़ा ज़्यादा है, अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा कर दीजिए, अगर आप कम लोगों के लिए बना रही हैं तो क्वांटिटी थोड़ा कम कर दीजिए। और राइस फ्लोर आपको किसी भी दुकान पे इजीली मिल जाएंगे। और इस राइस फ्लोर को हम इस बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे, मतलब इस बॉल में डाल देंगे। और इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक स्वाद अनुसार या फिर एक चौथाई छोटा चम्मच आप यूज़ करें। आप देख सकते हैं मैंने एक चौथाई छोटा चम्मच नमक यूज़ किया है। राइस फ्लोर नमक, इसके अलावा फिलहाल इसमें कुछ नहीं यूज़ करेंगे। फिर हम नमक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे राइस फ्लोर के साथ। और जब नमक अच्छी तरह से राइस फ्लोर के साथ मिक्स हो जाए फिर हम इसमें डालेंगे पानी। ये गुनगुना गर्म पानी है, पानी ठंडा मत यूज़ कीजिए और बहुत ही ज़्यादा हॉट नहीं होना चाहिए, मतलब गर्म नहीं होना चाहिए, वरना डो परफेक्ट तैयार नहीं होंगे और गुठलियाँ आ जाएंगे और उतना स्वाद भी नहीं आएंगे। तो इसमें गुठलियाँ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और गर्म पानी आप एक ही बार में मत डालिए, थोड़ा थोड़ा करके डालिए ताकि डो परफेक्ट तैयार हो। और इसे हम थोड़ा हाथ से भी गूंद लेंगे, जैसे हम आटा नहीं गूंदते उस तरह से, ताकि स्मूथ हो जाए, इसमें लम्प्स बिल्कुल ना हो और गुठली भी ना हो, क्योंकि गुठली वाला लम्प्स होगा तो ये परफेक्ट डो तैयार नहीं होंगे और जो नाश्ता बनाएंगे वो भी परफेक्ट नहीं बनेंगे। इसमें लम्प्स व गुठलियाँ बिल्कुल नहीं होना चाहिए और ये बहुत ही स्मूथ से एक डो तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं डो हमारा तैयार है और इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं है। तो इसे हम क्या करेंगे, पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक के रेस्ट होने के लिए रख दें, मतलब इसे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक के रख देंगे ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और ये स्मूथ भी हो जाए। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। मैंने आलू का स्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सात से आठ उबले हुए आलू ले लिया है। अगर आप छोटे साइज़ के आलू यूज़ करें तो आलू थोड़ा सा ज़्यादा कर दीजिए, अगर आप बड़ा साइज़ के आलू यूज़ करें तो आप दो से तीन आलू यूज़ करें, क्योंकि दो से तीन आलू से ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, दो से तीन इनाफ है। तो इस आलू को हम जो उबले आलू लिए हैं इसे हम कद्दूकस कर लेंगे, यानी कि ग्रेट कर लेंगे। और इसे हम ग्रेट पतली साइड से नहीं करेंगे, मतलब कद्दूकस पतली साइड से नहीं करेंगे, मोटी साइड से करेंगे। तो आलू हमारा कद्दूकस हो चुका है। तो चलिए चलते हैं गैस की ओर और इसके स्टफिंग तैयार कर लेंगे। दो टेबलस्पून हम रिफाइंड ऑयल गरम कर लेंगे। आप चाहे तो सरसों का तेल या फिर कुकिंग का दूसरा ऑयल से भी बना सकते हैं, मतलब यूज़ कर सकते हैं।
आधी छोटे चम्मच सरसों डाल देंगे, ये ब्लैक सरसों है, आप चाहे तो वाइट सरसों भी यूज़ कर सकते हैं। जब सरसों थोड़ा चटकने लगे इस तरह से आप देख सकते हैं, फिर हम इसमें डालेंगे दो से तीन बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची और साथ ही इसमें हम डालेंगे डेढ़ टेबल स्पून लहसुन, यानी कि 1.5 टेबल स्पून हम लहसुन डाल देंगे। और लहसुन को मैंने लंबाई में काट लिया है, आप चाहे तो लहसुन के स्पेस या फिर आप बारीक चॉप करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो लहसुन, हरी मिर्ची और सरसों का हम 10 सेकंड के लिए भून लेंगे ताकि इन तीनों का फ्लेवर तेल पे आ जाए। ज़्यादा हम भुनेंगे नहीं, मतलब फ्राई नहीं करेंगे, जस्ट 10 सेकंड। फिर हम इसमें डालेंगे करी लीव्स, ये करीब 9 से 10 करी लीव्स हैं। और साथ ही इसमें हम डालेंगे प्याज, ये करीब तीन मीडियम साइज के प्याज को मैंने लंबाई में काट लिया है, आप चाहे तो बारीक चॉप करके भी यूज कर सकते हैं। प्याज को हम एक से दो मिनट लो फ्लेम पे भून लेंगे ताकि प्याज थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और प्याज का कलर भी चेंज हो जाए, मतलब हल्का सा इसमें पिंक कलर आ जाए। तो आप देख सकते हैं प्याज हल्का सा पिंक कलर हो चुका है। इससे ज्यादा हम प्याज को नहीं भूनेंगे कि प्याज इसमें हल्का कच्चा अच्छा लगता है। अगर आपको कच्चा प्याज पसंद नहीं है तो आप प्याज को अच्छी तरह, मतलब मैंने यहाँ पे एक से दो मिनट प्याज को भूना है, आप चाहे तो दो से तीन मिनट भी प्याज को भून सकते हैं अगर आपको कच्चा पसंद नहीं हो। एक से दो मिनट हो जाए फिर हम इसमें डालेंगे मसाला। मसाला में मैं यूज कर रही हूँ एक छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटे चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीखा आप कम या ज्यादा कर सकते हैं, नमक स्वाद अनुसार डालें और एक चौथा छोटा चम्मच आमचूर। और इसे हम अच्छी तरह से, मतलब जो भी मसाला हमने यूज किया अभी, उस मसाला को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हम एक मिनट भून लेंगे, मतलब एक मिनट पका लेंगे मसाला के साथ प्याज को। जब एक मिनट हो जाए इसमें हम डालेंगे आलू, जो आलू हमने कद्दूकस करके रखा, यानी कि ग्रेट किया हुआ आलू हम डाल देंगे। आलू को हम पकाएंगे नहीं, मसाला के साथ जितना टाइम लगता है मिक्स होने बस उतना ही हम पकाएंगे इसे। और नमक इसमें एक चौथा छोटा चम्मच यूज़ करें या फिर स्वाद अनुसार, क्योंकि जब मैंने राइस फ्लोर का डो तैयार किया तो उसमें भी मैंने नमक यूज़ किया। अगर आप दोनों में ज़्यादा डालेंगे बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, जो कि टेस्ट भी अच्छे नहीं होंगे और खाने में भी उतना अच्छा नहीं लगेंगे। तो इस बात का ध्यान रखिए जो नमक इसमें कम यूज़ करें। मैंने आलू की स्टफिंग में एक चौथा छोटा चम्मच आमचूर यूज़ किया, क्योंकि आमचूर से थोड़ा खट्टा कर देता है। अगर आपको खट्टा पसंद नहीं है तो आप आमचूर स्किप कर सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। तो आप देख सकते हैं आलू मसाला के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो चुका, स्टफिंग भी हमारा तैयार है। और इस स्टफिंग को मुझे बनाने में मिनिमम तीन से चार मिनट में ये आलू के स्टफिंग बन के तैयार हो गया। मतलब इस स्टफिंग को बनाने में सिर्फ तीन से चार मिनट, इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है, सिंपल सा रेसिपी है। आप फटाफट सुबह के नाश्ता में बना के सर्व कर सकते हैं। तो आलू का स्टफिंग हमारा तैयार हो चुका है। तो गैस बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे।
तो आप देख सकते हैं आलू का स्टफिंग हमारा ठंडा हो चुका है। तो थोड़ा सा आलू का स्टफिंग ले लेंगे और इसे इस तरह से गोल गोल बना लेंगे। और जो डो हमने तैयार किया राइस फ्लोर का, वो 15 से 20 मिनट हो चुका है और सॉफ्ट भी हो चुका है। थोड़ा सा डो ले लेंगे और उसे इस तरह से गोल बना लेंगे और इसे एक कटोरा का शेप दे देंगे। आप देख सकते हैं उंगली की सहायता से इसे एक कटोरा का शेप दे दीजिए और फिर जो आलू का स्टफिंग मैंने थोड़ा सा गोल करके रखी है वो हम इसमें फिल कर देंगे इस तरह से। लेकिन केयरफुल आलू का स्टफिंग बाहर नहीं निकलना चाहिए। फिर हम इसे हाथ से थोड़ा गोल कर लेंगे इस तरह से, आप देख सकते हैं। तो पहला बॉल्स हमारा तैयार है। इसी तरह हम बाकी सबको भी तैयार कर लेंगे। तो ये हमारा सारा बन चुका है, आप देख सकते हैं ये सब फील हो चुका है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। यहाँ पे मैंने आधा कप चावल को अच्छी तरह से वॉश करके मैंने भिगो के हाफ एन आवर के लिए रख दिया, मतलब आध घंटा के लिए मैंने भिगो के रख दिया था ताकि ये थोड़ा फूल जाए। और ये नॉर्मल चावल है, आप चाहे तो बासमती राइस भी यूज़ कर सकते हैं। चावल को हम इस प्लेट में निकाल लेंगे और इसे थोड़ा सा हाथ से फैला देंगे प्लेट में इस तरह से। और जो हमने राइस फ्लोर की बॉल्स बनाई है उसे हम अच्छी तरह से कोटिंग कर लेंगे चावल से। जो बॉल्स हमने तैयार किया है वो अच्छी तरह से राइस फ्लोर के साथ कोटिंग हो चुका है, आप देख सकते। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की ओर और इसे हम भाप में कुक कर लेंगे, मतलब स्टीम कर लेंगे। और पानी मैंने पहले गर्म होने के लिए रख दिया था ताकि पानी गर्म हो जाए और फिर हम इसमें एक छन्नी रख देंगे। और जो बॉल्स हमने कोटिंग करके रखे राइस से वो हम धीरे-धीरे इस तरह से एक-एक करके रख देंगे। लेकिन एक के साथ एक चिपकना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर चिपक जाएंगे तो ये टूटने के चांसेस रहती है। तो इस बात का ध्यान रखिए, आराम से इसे एक-एक करके रखिए। और फिर हम इसे 20 से 25 मिनट के लिए लो फ्लेम पे ढक के कुक कर लेंगे ताकि अच्छी तरह से कुक हो जाए और कच्चा ना रहे। और तब तक हम इसका चटनी तैयार कर लेंगे। और चटनी के लिए मैंने एक चौथा कप मूंगफली ले लिया है, यानी कि पीनट। और मूंगफली को मैंने हल्का रोस्ट करके फिर यूज़ कर रही हूँ। और आप देख सकते हो मूंगफली का जो छिलका है वो मैंने सारा नहीं निकाला, थोड़ा बहुत छिलका है। तो आप चाहे तो ज़्यादा अच्छी तरह मूंगफली का छिलका निकाल के यूज़ कर सकते हैं या फिर थोड़ा बहुत अगर रहेंगे तो ऐसा कुछ नहीं है। तो इसे हम इस मिक्सी का जार में डाल देंगे और इसमें हम डालेंगे तीन हरी मिर्ची, तीखा कम या ज़्यादा कर सकते हैं आप, और स्वाद अनुसार नमक और एक चौथा छोटा चम्मच आमचूर, आधी छोटे चम्मच ज़ीरा डाल देंगे यानी कि करविन सीड। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि ये ग्राइंड हो जाए। आप इसमें नारियल भी यूज़ कर सकते हैं या फिर दही से भी आप बना सकते हैं। तो ढक्कन लगा देंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे।
20 से 25 मिनट के बाद मैंने ढक्कन खोला। वाव, आप देख सकते हैं ये भाप में हो चुका है, ये सॉफ्ट हो चुका है और जो चावल कोटिंग किया है वो भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है। अगर आपको लगता है 20 से 25 मिनट के बाद भी ये सॉफ्ट नहीं है, मतलब कच्चा है, तो अब 1-2 मिनट और ढक के आप कुक कर लीजिए ताकि ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। गैस हम बंद कर देंगे और इसे हम थोड़ी देर ऐसे ढक के रख देंगे, क्योंकि गरम-गरम तो हम इसे निकाल नहीं सकते, तो इसीलिए इसे हम बस कुछ सेकंड ढक के हम रख देंगे ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए और निकालने भी आसान रहे। ये हमारा ठंडा हो चुका है हल्का, आप देख सकते हैं। तो ये लीजिए गर्मा गर्म हेल्दी Breakfast Recipe हमारे तैयार है। इसे हम इस छन्नी से निकाल लेंगे और सर्व कर लेंगे। तो चलिए चलते हैं सर्व करने की प्रोसेस में। आप देख सकते हैं जो चावल हमने कोटिंग किया वो कितना खिली खिली है, मतलब कितना खिली खिली बनी है ये नाश्ता। और इसे आप सुबह के नाश्ता में गर्मा गर्म बना के सर्व कर सकते हैं। इसे बनाना आसान है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और कितनी सॉफ्ट है ये, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एंड पंजी है और टेस्ट इसका बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही लाजवाब इसका टेस्ट है। और इसमें हमने तेल बिल्कुल यूज़ नहीं किया, बगैर तेल के बना हुआ मसाला कम है। और तेल हमने सिर्फ जब आलू का स्टफिंग तैयार किया तभी हमने यूज़ किया, बाकी इसमें तेल कहीं पे भी यूज़ नहीं किया और मसाला भी कम यूज़ किया हमने। तो ये बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही UniqueRecipe है। आप इसे सुबह या गर्मा गर्म बना के सर्व कर सकते हो। आई होप आज का रेसिपी बच्चे या बड़े सबको पसंद होंगे। और मैं आपको ये काट के दिखाती हूँ जो अंदर से इसका टेक्सचर कैसा है। आप देख सकते हैं जो आलू हमने फिल किया, फिलिंग, वो कितना अच्छा और देखने में इतना यम्मी सा लग रहा है। और मैं इसको सर्व कर रही हूँ मूंगफली के चटनी के साथ। आप चाहे तो इसे ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। मूंगफली या ग्रीन चटनी दोनों में बहुत ही अच्छा लगता है। आप मुझे Instagram या Facebook में फॉलो कर सकते हैं। अगर आप इस channel में नए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर दें। यदि आपका कोई suggestion है तो comment के ज़रिए आप मुझे कह सकते हैं। तो इस हेल्दी और सॉफ्ट Breakfast Recipe को एंजॉय कीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.